लड़कियों में नए साल की कपड़े देख रही हूं अपने लिए हाँ और इस साल में बहुत खूपसूरत दिखना चाती हूं एक मरमेड ड्रेस खरीदना चाती हूं अपने लिए हाँ सच में बहुत अच्छा चूली क्या ये तो फैशनेबल भी नहीं है मैं अच्छी दिखना चाती हूं बस हो गया 2020 आ रहा है सुनो जूली मेरे पास एक बैतर खयाल है हमारी ड्रेस जादा लंबी नहीं होनी चाहिए मुझे लगता है तुम्हारे गुटनों तक ये रहे कुछ सिक्वेंस और कुछ ऑस्ट्रीच के पंक नीचे लगे होंगे इस तरह से लगे होंगे मुझे चंपीली ट्रेस चाहिए मैं शांदार और उत्किर्ष्ट लगना चाहती हूं सबसे अच्छी और सबसे शांदार हाँ मुझे पता है मैं मंगवाने वाली हूँ एक गुलाबी स्कर्ट सिक्वेंस के साथ एक गुलाबी टॉप सिक्वेंस के साथ और एक गुलाबी जैकेट कुछ पंक और सिक्वेंस के साथ कैसा लगेगा हाँ चलो देखते हैं ये रहा लड़कियो ध्यान से देखो तुम लोग यहाँ पर तो चलो इसे मैं अपने बकेट लिस्ट में डाल देती हूँ हाँ हो गया तो लड़कियों तुम्हें पता है इस बार हम नए साल की तैयारी बहुत अच्छे से करेंगे और हम उन्हें दिखा देंगे कि हम कितने शांदार हैं हाँ मुझे भी सबसे शांदार दिखना है और इस साल में डाइना के जैसे चक्कर भी चलाना चाहती हूँ नास्तिया मैं ठक चुकी हूँ तुम से और तुमारे डैनिया से कौन है वो तुम उसे क्यों पसंद करती हूँ वो हैंसम और साफधान है नास्तिया तुम बस भी करो साफधान रहो सुनो लड़कियों क्या तुम गीगी को बुलाना चाहती हो नए साल की पाटी के लिए मुझे नहीं लगता है मुझे नहीं लगता कि उसके पैरेंट्स उसे यहां पर आने भी देंगे क्योंकि वो बहुत छोटी है तुम्हें याद है जब हम वीडियो फिल्म बना रहे थे तब उसने किसी को मार दिया था और वो सबके पीछे भागती रहती है हाँ वो छोटी बहुत आगे चली जाती है हमारे सारे लड़कों को चीन लेगी हाँ हम उसे अपने साथ बिल्कुल नहीं लेकर चाहिए हमें कोई पहाना बनाना होगा हम अलग-अलग जा रहे हैं हाँ जाए ना और हम नहीं मना रहे हैं हाँ आपने नए साल के लिए मुझे चमकीला वाला चाहिए और मैं सबसे चमकीली दिखना चाहती हूँ नए साल के पाटी में और मुझे मेकप भी बिल्कुल चमकीला चाहिए हाँ मैं भी शांदार मेकप करवाऊंगी लेकिन मैं अपने नेल को गुला भी कलर कर बहुत है, हाँ, मुझे हरे कलर का चाहिए, मुझे हरा, बहुत पसंद है गीगी, तुम क्या है, नास्तिया तुम्हें याद है ना, हमने क्या प्लैन किया था ठीक है ना, लड़कियों हाए गीगी, बाहर इतना अंधेरा हो रहा है, तुम अकेले क्यों घूम रही हो मुझे कुछ बताना है और मैं बिलकुल इंतजार नहीं कर सकती मैं प्यार में हूँ, और ये रहा वो लड़का ओ गीगी, हम खुश है तुम्हारे लिए हाँ, हैंसम तो है ये गीगी, इसके बहुत सारे पियर्सिंग है, लेकिन तुम्हें यही क्यों चाहिए, बताओ जरा उसके पास पियर्सिन है, और मेरे पास नहीं है, वो मेरी दरफ देखता भी नहीं है, मुझे भी पियर्सिंग चाहिए अभी गीगी, तुम कल तक अंज़ार करो हाँ, तुम कल सेलोन जाके करवा सकती हो, पियर्सिंग हाँ, तुम हमारे पास क्यों आई हो, रात बहुत हो चुकी है मैं कल तक इंतजार नहीं करूँगी, तुम लोग अभी मेरी पियर्सिंग करोगी गीगी, तुम? हम नहीं कर सकते हैं मुझे इन सब चीजों में बहुत डर लगता है, ची, पियर्सिंग मुझे मतलब नहीं है, तुम लोग कर सकती हो या नहीं, मुझे पियर्सिंग चाहिए और तुम लोग करोगी सुनो लड़कियों, मुझे लगता है, ये बहुत अच्छी तर्कीब है चलो चलते हैं और गिगी की पियर्सिंग करवाते हैं साथ में हाँ सही कहा, फिर वो किसी भी लड़के को नहीं चीनेगी हमसे वो इस पियर्सिंग वाले को डेट करेगी बिल्कुल सही कहा चलो चलते हैं चलो चलो लड़कियों मुझे जल्दी पियरसिंग चाहिए यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर और यहाँ पर रुको गिगी क्या ये जादा नहीं है गिगी तुम्हें समझना चाहिए कि हम पियरसिंग करने में उतने माहिर नहीं है इसका मतलब है कि तुम्हें हम पर भरोसा करना चाहिए लड़कियों क्या तुम लोगों को नहीं पता कि मैं प्यार में हूँ और जो प्यार में होते हो उसे किसी चीज़ से डर नहीं लगता चलो अब जल्दी से मेरा पियर सिंद करो मैं वेट नहीं कर सकती हाथो गिगी लड़कियों मुझे मास्क दो टोपी दूर्म दस्ताने भी अपना हाथ दो मुझे हो गया हाँ बस हो गया तुम तयार हो टूस दो हो हमारे पास बिल्कुल समय नहीं है जल्दी से पियर सिंद करो हाँ जल्दी करो गिगी क्या तुम तयार हो डर्णा मत गिगी दर्द नहीं होगा तुम्हें लड़कियों मेरी मदद करो इसमें टाइना मुझे ऐसी पियर सिंद चाहिए कि उससे मुझे से प्यार हो जाना चाहिए हो गया गिगी हम बहुत ठक गये हैं अब तुम देख लो अपने आपको लड़कियों क्या मैं खूबसूरत हूँ जैसा मैंने कहा था तुम लोगों ने बिल्कुल वैसा ही पियर सिंद बनाया है ना वाउ लड़कियों में इतनी खूबसूरत हूँ क्या शांदार नाक है गिगी हम बहुत खुश है कि तुमें ये पसंद आया है जाकर अपने बॉい फेर्ट से मिलो अंने येकीन है कि वो तुम्हें बहुत पसंद करेगा तुम बहुत शांदार लग रहे हूँ वो तुम्हें पहली नजर में ही पसंद कर लेगा देख ना तुम हाँ, हो गया, तुम जा सत्ती हो, गिगी जाओ गी अब, पर किसी को बोलना मत, कुछ भी इस पियर्सिन के बारे में, समझ गई तो, और वहाँ ये सब करवाया है, मैं बहुत खुब सूरत लगनी हूँ, सुनो लड़कियों, क्या तुम मेरी बैली बटन में भी पियर्सिन कर अब मैं जाती हूँ, गिगी लेकिन ये सब बातें किसी को बताना मत तुम, और गल्ती से कोशिच भी मत करना, हाँ, ये हमारा राज रहेगा, चिंता मत करो लड़कियों मैं, लास्तिया जाओ और दर्वासा बंद कर दो, जूली हमने कौन सा मेकप चुना था, मैं उसका पी गिगी जा चुकी है लड़कियों, अब मुझे चाहिए चमकीला मेकप, चमकीले आइबरो, और बिल्कुल चमकीले चांदी वाले जैसे, मुझे भी वो वाला ही चाहिए, हाँ, नहीं, ओ, पहले मैं कहने वाली थी ऐसा कि मुझे चमकीला आइबरो चल कर देंगे, ठीक है, म हाँ, ये तो है ही, लेकिन, अब कौन है वहाँ, उमीद करती हूँ, वो गिगी ना हो, और अपना बैली बटन पियर्सिंग करने ना बोले, हाँ, यार, चलो, चलो, हख चुकी है, अब, हाई, हाई, दोस्तों, तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो, अभी इस वक्त, क्या तु कि पियर्सिंग नहीं की है, मुझे तो सुई से भी डर लगता है, बहुत जादा, हाँ, हमें भी सुई से बहुत जादा डर लगता है, हाँ, हम कुछ भी पियर्सिंग नहीं करते, कुछ भी नहीं, हम तो नहीं करते हैं, हमें कीगी की नहीं सुननी चाहिए, सही कहा, गैंग चलो इन्हें दिखाते हैं जाइना मतलब क्या है तुमने मेरे आते गंटे में कर दिया अब इस गैंग ने मेरा पीछा किया है पियर्सिन करवाने के लिए इनका भी पियर्सिन कर दो हेई दोस्तो लड़कियों मुसीबत में भस गए है चूली ये मैं देख सकती हूँ नास्तिया हमें गिगी से समझोता नहीं करना चाहिए था सुनो तुम चैटर बॉक्स हमने तुमें कहा था ना किसी को भी नहीं बताने के लिए कुछ भी कैसे नहीं बताती उनको मैं चल रही थी तो साइरी लाइटे मेरे उपर पढ रही थी और मैं चमक रही थी तो ये लोग कुछ से पूछने लगे कि मैंने कहा कराया है कौन से सलोन में तो तुम कुछ भी जूट मोल देती गिगी देखो हम भच सकते हैं हमारे पेरेंस क्या कहेंगे नहीं होगा कर दो ना पियरसिन गिगी क्या तुम्हें समझ में आ रहा है कितने लोग है वहाँ हमें तुम्हारी तरह कितनों के पियरसिन बनाने पड़ेंगे चिंता मत करो नास्तिया बस एक सांस लो और सबके पियरसिन कर दो और तुम सबसे पैसे भी ले सकती हो चोड़ो गिगी तुमने क्या कर दिया नास्तिया तुम्हें बहुत बड़ी मुसीवत में आ गई हो डाइना एक सांस लो गिगी के पास बहुत अच्छी तरकीब है हम इस पीरसिंग से पैसे कमा सकते हो और इनी पैसों से अपने लिए ड्रेस खरीच सकते हैं, बहुत अच्छे-च्छे चीक चलो कोशिश करते हैं, लेकिन तुमने देखा वो कितने लोग है पीर सिंग, पीर सिंग, तो रोगो. वैसे लड़कियों, पहले कौन है और 20% मेरा होगा, समझी? गीकी, हमने अभी तक कुछ भी नहीं कमाया है, समझी तो. गीकी, तुम्हारी लंबी जीप पे पीर सिंग कर देंगे हम, समझ में आया? बस हो गया, Nastya Julie, उनको आतर आने दो, बस हो गया, जलदी आओ पियरसिंग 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 पहले बेचाओँगी, तुम लोग इंदर चरें, जब मैं अप शुरू करने वारी हूँ पियरसिंग पियरसिंग रुको दोस्तों, शान्त हो जाओ, अगर तुम लोग ऐसे ही हला करते रहोगे, तो हम किसी का भी पियरसिंग नहीं कर पाएंगे, समझे तुम लोग? हाँ, चीक है, तुम्हारी बात मानते हैं. येलो टाइना, ये रहे टूल्स. हाँ, तो दोस्तों, पहले कौन करवाना चाहता है? मैं, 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 चीक है. मैं लड़की हूँ, पहले मैं जाओंगी. आओ याना, आकर यहाँ पे बैठ जाओ, डरो मत, कुछ भी नहीं होगा तुम्हें. हाँ, तो याना, ड्रॉफ और जगत दोनों चुनों पियरसिंग के लिए, ये तुम्हारी मर्सी होगी इसमें. याना, तुम गैंग की मालिक हो, तुम्हें अच्छा और बड़ा चुनना चाहिए. ये वाला अच्छा है. याना, तुम्हारी बहुत अच्छी पसंद है. ठीक है, चलो शुरू करते हैं, जूली आजाओ. मैं यहाँ हूँ. लड़क्यों क्या, तुम्हें अपने हाँ धोल ये हैं, मुझे बता दो. जाएना, क्या तुमने टूल्स को साफ किया है? हाँ, मैंने किया है. क्या, ये राज है. हो गया. हो, ये मेरे नाग के नीचे है. ये क्या है? क्या ये तुम्हें पसंद आया है? देखो जरा. बिल्कुल मैं इसके बारे में कितने टाइम से खुआप देख रही थी. सच में बहुत अच्छा लग रहा है मुझे. आजाओ, जल्दी करो. दोस्तों, मैं अब गयाएं की नई लीडर हूँ. मुझे आपसे हिंदी-हंदी के नाम से बुलाना तुम लोग. क्या तुम्हारे पास और बड़ी रिंग नहीं थी? ये वाली सबसे ज़्यादा बड़ी है. वैसे जीमा, तुम्हें क्या चाहिए? मैं अपनी नाग पर पियर्सिंग करवाना चाहता हूँ. लेकिन ऐसे मत करना है कि किसी के ध्यान में आए. ठीक है, तो फिर चुन लो. जीमा, बहुत अच्छी पसंद है तुम्हारी. केट नाशक दे दो मुझे. अच्छा, इसे करवाने से क्या मैं शानदार लगोंगा? लगोगे, गिगी से बेतर लगोगे, जरूर. तयार हो तुम्हें क्या लगता है? ये तुम पढ़ जच रहा है, डीमा. ये दिखो, जीमा. वाउ, ये तो शानदार है. वाउ, शानदार. जल्दी आओ तुम लोग, देर मत करो ची वैसे भी मेरा बहतर है अर्थियूम अब तुम जाओ डीमा कैसा लगा तुम्हें करवा के बहुत आसान ठाकल तुम्हें अपने कान पे भी करवाओंगा अर्थियूम तुम आजो अर्थियूम तुम बहुत सारे लोग हो और हम बहुत कम है बस भी करो हो गया बस हो गया हाँ तुम अपसे मेरा नाम हिंदी हिंदी है कल स्कूल में सब मुझसे डरेंगे तुम देख लेना अर तुम जल्दी करो, मैं अपने कान पे पियर्सिंग करवाना चाहता हूँ हाँ, तुम्हें बहुत देर हो गई, तुम्हें तु सिर्फ अपने होटों पे ही पियर्सिंग करवानी देना ठीक है तुम्हें क्या लगता है? शांदार पसंद करोंगे, ये बहुत शांदार है, इसी चुदू, ये बहुत अच्छा है ठीक है ये वाला? जूली के टानू नाशक ठीक है ओफो, मुझे तु लगता है कि वो सारे रिंग इस्तमाल करने वाले हैं हो गया या क्या तुम्हें पसंद आया? तुम बहुत हैंसम लग रहे हो आठ्यों तुम्हारी बारी है आजाओ चलो अब मैं जा रहा हूँ बैट जाओ हम तुम्हारे लिए क्या पियर सिंग करें? नहीं, नहीं, नहीं चलो तुम्हारे लिए कुछ आसान बनाते हैं यह वाला मेरे कान में कर दो हाथ तु फिर चुलो इसमेंसे दोनो चलो तीन बनाते हैं अहीं, प्रहे हो तुम्हारे जाओ आ जाओ बनाते हैं कौन सा शांदार है यह लाल वाला जाड़ा है यह वाला यह बहुत अच्छा है तुम तयार हो ना अर्थियूम हाँ तू अर्थियूम क्या तुम तयार हो अब क्या तुम तयार हो अब यह तुम देख सकते हो यह इतना लंबा क्यों नहीं है यह बहुत खूबसूरत है यह फैशनेवल लग रहा है बिल्कुल हो गया, तुम बहुत अच्छे लग रहे हो, सच में बहुत स्मार्ट लग रहे हो तुम, देखो इसे अर्थियूम जल्दी करो, अर्थियूम जल्दी करो ठीक है चलो, पैसे कौन देगा पीरसिन के? है यही कैसे पैसे पैसो की तुम कोई बात नहीं हूई टी और मेरे नए साल के कपड़ों का क्या गिगी हम वो खुद से खरीद लेंगे हाँ हम खरीद लेंगे बस हो गया उनको घर जाने दो और तुम भी उनके साथ चले जाओ क्या तुमने सुना गिगी मुझे तुम लोगों का कुछ समझ में नहीं आता लड़कियों हमें गिगी से पंगा नहीं लेना चाहिए था समझे गिगी से अब हम कोई समझhOTा नहीं करेंगे अच्छा है वो हमारे साथ नए साल की पाटी में नहीं जा रही है वो अपने जबान पे लगाम नहीं लगा पाती है कुछ भी बोलती बस हो गया, अब नहीं कर सकते हैं आज़ो जूली मेरी मदद करो आराम से हाँ, जल्दी करते हैं यह लो यह बहुत बड़ा है जूली, अच्छा होगा, तुम ही इसे उठाओ मुझसे नहीं होगा यह नास्या, तुम कमजोर हो, लाओ इसे मैं उठा लूँगी मैं उठा सकती हूँ जूली उठा सकती है, यह तुम से ही होगा ओ, अब कौन है, क्या इन लोगों ने किसी और को बता दिया है चुप करो लड़कियों, ऐसा लगना चाहिए, हम घर पर नहीं नहीं, लड़कियों ऐसे काम नहीं चलने वाला है, मैं दरवाजा खोल कर बोल देती हूँ कि हम पियरसिंग नहीं करवाने वाले है सही कहा जूली तुमने क्या, दोस्तों, हम किसी के लिए पियरसिंग अभ नहीं कर सकते हैं इतनी रात में आम यहां piercing के लिए नहीं आये हैं, क्या हम तुम्हारे साथ रह सकते हैं? हमारे parents ने हमें घर से बाहर निकाल लिए जूली क्या दो कि अब हम किसी के लिए piercing नहीं बनाएंगे और दर्वासा बंद कर दो, जूली क्या झाल झाल झाल